उत्तराखंड में 5 फरवरी 2019 से लागू है ईडब्ल्यूएस की व्यवस्था। आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए आरक्षण को जारी रखने के सुप्रीम कोर्ट के फैसले का उत्तराखंड में सामान्य जाति के हजारों युवाओं को मिलेगा फायदा। आर्थिक आधार पर आरक्षण देने के मामले में उत्तराखंड गुजरात के बाद देश का दूसरा राज्य था। अब सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद राज्य में यह व्यवस्था लागू रहेगी। राज्य में आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों के लिए आरक्षण अध्यादेश 2019 के तहत 5 फरवरी 2019 से लागू किया गया था। उसके बाद से राज्य में हो रही सभी सरकारी भर्तियों में इसके तहत आरक्षण दिया जा रहा है। राज्य में प्रमुख रूप से राज्य लोक सेवा आयोग, उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग और चिकित्सा चयन बोर्ड की ओर से विभिन्न विभागों में खाली पदों के लिए भर्ती की प्रक्रिया पूरी की जाती है और तीनों ही आयोग की ओर से युवाओं को ईडब्ल्यूएस का लाभ दिया जा रहा है। इसके साथ ही अन्य संस्थाओं की ओर से की जाने वाली भर्तियों में भी युवाओं को ईडब्ल्यूएस का लाभ दिया जा रहा है। तो जो भी आर्थिक रूप से पिछड़े वर्ग के लोग हैं, कमजोर वर्ग के लोग हैं, वो ईडब्ल्यूएस का certificate अपना जो है बनवा लें, क्योंकि इसका फायदा आपको जो है आगे UKpsc के exams में मिलने वाला है। आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के आरक्षण के लिए सरकार ने सालाना आठ लाख की आय तय की है और इसी के आधार पर युवा तहसील से ईडब्ल्यूएस का certificate बना सकते हैं। इस संबंध में करण माहरा ने कहा कि आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लोगों को मिलने वाले 10 परसेंट ईडब्ल्यूएस आरक्षण पर सुप्रीम कोर्ट का फैसला स्वागत योग्य है। जो भी आर्थिक रूप से गरीब पिछला पिछड़ा वर्ग है उसे इसका लाभ मिलना ही चाहिए। उन्होंने कहा कि कांग्रेस हमेशा ही गरीब पिछड़े वर्ग को आगे बढ़ाने पर जोर देती है। जब तक ये वर्ग मजबूत नहीं होगा, भारत कभी भी मजबूत नहीं हो सकता। ऐसे में हर जाति, धर्म, संप्रदाय के पिछड़े दबे वर्ग को आगे बढ़ाने का निरंतर निरंतर प्रयास किया जाता रहेगा। भाजपा के मीडिया प्रभारी मनवीर चौहान ने कहा कि आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए आरक्षण की व्यवस्था प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में भाजपा की ही सरकार ने की है। अब सुप्रीम कोर्ट ने कमजोर वर्ग के लिए आरक्षण को जारी रखने का फैसला दिया है। इससे उत्तराखंड के हजारों युवाओं को लाभ मिलता रहेगा। जो लोग ईडब्ल्यूएस के अंदर आते हैं वो जो है अपना certificate बना लीजिए दोस्तों, ताकि जो है आपको आने वाले exams में बेनिफिट मिल पाए। तो आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको आने वाली गवर्नमेंट जॉब की अपडेट मिलती रहे।